मैंडेटरी है फ्रेंड्स हर प्रोग्राम के लिए। कोई भी प्रोग्राम आप डेवलप कर रहे हो तो हर प्रोग्राम के लिए G28 या फिर G30 आप लोगों को देखने को मिलता ही मिलता है। हंड्रेड परसेंट यही कोड आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि ये एक रेफरेंस कोड है, एक HOME POSITION का कोड है, इसके बिना प्रोग्राम बेकार है। ठीक है, क्यों बेकार है? क्योंकि जब तक आप किसी भी मशीन को, जो इतनी महंगी मशीन होती है, उस मशीन को जब तक आप एक्सिस को, जो जेड हो या वाई हो या फिर एक्स है, तीनों एक्सिस में कोई भी एक्सिस हो, ठीक है, आप जब तक उसको उसके रेफरेंस पॉइंट पर, उसके HOME POSITION पर टूल को नहीं पहुंचाओगे, इंडेक्स नहीं कराओगे, तब तक क्या हो क्या होता है ना कि हमको डाउट होता है कि कहीं मशीन को एक्सीडेंट ना हो जाए। आप ही सोच लो, जब आप कहीं बीच रास्ते में जा रहे हो, अगर वहाँ से आप लोगों को टर्न लेना है, फिर वहाँ से टर्न लेना है, ठीक है, तो क्या करता है, जब कोई दूसरा व्यक्ति जाता है उस बाइक को चलाने, तो सबसे पहले क्या करता है, उसके गियर को मैनुअल मैन में लाता है, ठीक है, मैन में लाता है, यानी एक नंबर उसको न्यूट्रल करता है, ठीक है, न्यूट्रल करने के बाद ही उसको चलाने की कोशिश करता है, ठीक है। सेम उसी तरह से ये मशीन भी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो देख लेते हैं G28 का सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं डेफिनेशन क्या है। G twenty eight code, sorry friends, G twenty eight code and G thirty C N C reference points, ठीक है। रेफरेंस पॉइंट का मतलब होता है कि हर एक का घर होता है फ्रेंड्स, आप लोगों को भी पता है ना कि इसका भी एक एंड पॉइंट है, ठीक है। जो भी टूल इंडेक्स होते हैं, जो टूल पोस्ट में बंधे होते हैं, जैसे नॉर्मल लेंथ में टूल पोस्ट बोलते हैं उसको, और जो सी एन सी में वही शिफ्ट हो जाता है तो उसको हम लोग टूल टैरेट बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है कि उसको भी, उसका भी एक घर द्वार है फ्रेंड, ठीक है, उसका भी एक घर द्वार है, यानी जब वह चलने के बाद वो अपने घर पे तो पहुँचेगा ना, ये तो सबको पता है ना कि जब कोई भी बंदा है कहीं वो अपने घर जाता ही जाता है, ठीक उसी प्रकार से टूल भी है फ्रेंड्स जो है, जो ठीक है। तो कोई भी कार्य करने के बाद उसको घर तो पहुंचाना है ना, तो सेम वही रेफरेंस पॉइंट है फ्रेंड्स मशीन का, ठीक है। तो थोड़ा सा देख लेते हैं डेफिनेशन क्या है। तो यहाँ पे देखिएगा आप लोगों को G28 कमांड, ठीक है, instruct instructs the machine to return rapidly, ठीक है, to the absolute zero datum point of the machine the motion, ठीक है, the motion can be direct on V A intermediate coordinate. Friends आप लोगों को पता है ना कि हर एक मशीन का एक कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, ठीक है। तो इसका जो कोऑर्डिनेट सिस्टम वो जीरो जीरो करना बहुत ही ज़रूरी होता है प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले या प्रोग्राम एंड करने से पहले, ठीक है। अगर आप लोग कोई भी प्रोग्राम बना रहे हो वहाँ पे भी आप लोगों को जो है G28 या G30 लगाना अनिवार्य है, क्योंकि जब तक आप इसको लगा के रेफरेंस पे नहीं ले जाओगे, हो सकता है पहले वाला कैंडिडेट वो मशीन कहीं जो चला के गया है तो कहीं बीच में खड़ी हो, तो आप आके तुरंत वहाँ से चलाए तो एक्सीडेंट हो जाए, क्योंकि मशीन बहुत महँगी होती है फ्रेंड्स सी वगैरह, ठीक है। तो ये एक रेफरेंस कोड है, ठीक है, डी थर्टी डी अब दिखा देते हैं थोड़ा सा आप लोगों को कि ये इसका यूज कैसे होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा लास्ट में मैं फ्रेंड्स जब आप लोग video एंड होगा ना, मैं एक प्रोग्राम बना के आप लोगों को दिखा दूंगा कि किस तरह से आ, video के माध्यम से क्लिप मैं दे दूंगा कि आ, टूल जो है टूल इंडेक्स होके जॉब के पास जाता है, फिर वो अपने वहाँ से जो है वापस चला आता है अपने HOME POSITION पर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मशीन है ये, और ये मशीन है, देखिए ध्यान से, ये मशीन है फ्रेंड्स, ठीक है। ये मशीन है, अब जैसे ये यहाँ पे अपना जॉब बता है, ठीक है, और यहाँ पे अपना टूल है, ठीक है। ये इसका क्या है, एंड पॉइंट है। एंड पॉइंट का मतलब इन the sense कि ये इसका HOME POSITION है, और जैसे ही HOME POSITION है, जब टूल यहाँ पे आएगा, ठीक है, वर्क करने के बाद यहीं तो, यहीं तो वापस आएगा ना, आप लोगों को पता है यहीं तो वापस आएगा ना। हाँ, ये तो आप लोगों को क्लियर हुआ। चलिए मैं फिगर के माध्यम से समझा देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिएगा, जैसे कि फ्रेंड्स ये मानिए कि, ठीक है, ये मानिए अपना क्या है, ये मानिए अपना जेड प्लस है, ठीक है, और ये जेड माइनस है, ये एक्स प्लस है और ये एक्स माइनस है। ये आपको पता है, नहीं देखे हैं video तो देख लीजिएगा आप लोग, सीरीज बनी हुई है, ठीक है। और ये इसका जीरो पॉइंट है, ओके फ्रेंड्स, ये इसका जीरो पॉइंट है। अब मशीन का टूल का जो इंडेक्स है, टूल यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, टूल का HOME POSITION है, ठीक है, यहाँ पे टूल का HOME POSITION है। अब फ्रेंड क्या है ना कि जब भी हम टूल को रेफरेंस करेंगे यहाँ से, जो ये टूल है इसमें टूल सारे बधे होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, इसमें टूल इंडेक्स होता है, टूल सारे बधे होते हैं। अब जैसे ही फ्रेंड्स क्या होता है कि इस ये टूल घूमकर अपना यहाँ पे आके कार्य करता है, ठीक है, यहाँ पे आके अपना कार्य कर लेता है, ठीक है। कार्य करने के बाद उसको क्या करना पड़ता है, यहीं पे पहुंचाना पड़ता है, ठीक है, इसके HOME POSITION पे पहुंचाना पड़ता है यहीं, ठीक है, यहाँ पे HOME POSITION पे पहुंचाना पड़ता है। ये मैंडेटरी है फ्रेंड्स, हर प्रोग्रामर के लिए, हर प्रोग्राम के लिए ये बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। बिना इसके आप लोग कोई भी प्रोग्राम जनरेट कर रहे हो तो डेफिनेटली आप एक सही प्रोग्रामर भी नहीं हो। अगर बिना इसके आप मशीन को चला रहे हो तो सही ऑपरेटर, सही सेटर, सही प्रोग्रामर नहीं हो, ठीक है। तो इसलिए जो है फ्रेंड्स इसको लगाना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, ताकि कम काम ख़त्म होने के बाद आपको टूल को उसके HOME POSITION पे ले जाना है, मशीन को HOME POSITION करना है। और जब स्टार्ट कर रहे हैं तब भी एक बार आपको रेफरेंस करना ही करना है, क्योंकि ताकि वो अपने एक सुटेबल स्थान पर हो सके, ठीक है, ये है। और यहाँ पे G30 का क्या मतलब है, G30 क्या होता है ना फ्रेंड्स, जैसे देखिए यहाँ पे देख लीजिएगा, G30 का मतलब होता है इसी का एक डुप्लीकेट, एक तरीके से देखा जाए इसी का डुप्लीकेट बनाया हुआ चीज़ है ये। जैसे कि, जैसे क्या है, मैं एक कंपोनेंट बना के आप लोगों को दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक, यहाँ पे एक कंपोनेंट बना है फ्रेंड्स, ठीक है, ये कंपोनेंट बना है, ये चक पे बंधा हुआ है, ठीक है, ये चक पे बंधा हुआ है, ठीक है, ये चक पे बंधा हुआ है, ठीक है। अब क्या है कि इसका तो 28 वाला आप इस, ये तो समझ गए कि इसका HOME POSITION लगना ही लगना है, लेकिन G30 ये क्या होता है, ये बनाया जाता है, प्रोग्रामर जो है जो है बना, बना देता है, ठीक है। क्या होता है कि इसका एक पैरामीटर होता है, उस पैरामीटर में जाके माइनस प्लस में होता है, वो समय आएगा तो मैं बता दूँगा, ठीक है। अब इसको क्या होता है ना कि जैसे ये टूल है, इसका डायमीटर मान लीजिए 30 है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है 500 है, 500 एम एम है यहाँ पे जो HOME POSITION है इसका, ठीक है। अब ये बताइए फ्रेंड्स, जब आप यहाँ टूल को यहाँ से आप लोग यहाँ से यहाँ, यहाँ तक HOME POSITION पे पहुँचाओगे और फिर HOME POSITION से फिर जॉब के पास लाओगे तो क्या G28 में, G28 में, ठीक है, ये G28 की बात मैं कर रहा हूँ। जब यहाँ से इतना दूर आप डिस्टेंस ट्रेवल कराओगे टूल को तो डेफिनेटली वहाँ पे जो है, जो टाइम आएगा, जो साइकिल टाइम आएगा वो डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा आएगा। तो क्या होता है कि ये हमको नहीं करना है, क्योंकि प्रोडक्शन लाइन में जो है हमको टाइम को बहुत ध्यान में रखते हुए बहुत कम से कम समय में जो हमको कंपोनेंट को बनाना पड़ता है। तो डेफिनेटली हमको समय की बचत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है सीएनसी लाइंस में, सीएनसी प्रोग्राम में या सीएनसी एरिया में, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक जब आप लोग ट्रैवल कराओगे टूल को तो समय की बहुत ही ज़्यादा लॉस होगा। तो इसी लॉस को जब डायमीटर यहाँ पे लॉन्ग हो, डायमीटर यहाँ पे बड़ा हो तो, तो कोई बात नहीं है, डायमीटर लेंथ में ज़्यादा हो, डायमीटर जो है डायमीटर उसका बड़ा हो तब तो ठीक है। लेकिन यहाँ पे जैसे इसका डायमीटर 30 है और इसको ट्रेवल करना है 500 एम एम, जेड में भी 500 एम एम जो है, एक्स में भी, तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा समय लगेगा। तो उसी, इसी चीज़ को हम क्या करता है ना, जी, G30 लगा के इसी चीज़ को शिफ्ट करते हैं लोग। इसी चीज़ को सेकंड जो है हम, आ, ये एक HOME POSITION बनाते हैं। जैसे देख लीजिएगा, सेकंड HOME POSITION बनाने का मतलब क्या है कि सेकंड HOME POSITION के कैसे बनता है फ्रेंड्स। जैसे ये, ये है ना, जैसे मैं आप लोगों को बताया कि ये ये क्या होता है कि ये तो ये जी ट्वेंटी यहाँ तक से यहाँ तक ट्रैवल कराना जब ज़्यादा हो जाता है फ्रेंड्स तो काफ़ी तय करना पड़ता है। ये G28 वाला है, ठीक है। अब क्या करता है, G30 का मतलब होता है कि इसी यहीं इसी स्थान पे जो है क्या, जैसे यहाँ पर 500 है, जेड भी 500 है, दोनों पाँच पाँच सौ है, ठीक है। तो इसको क्या करना है, यहाँ पे खड़ा करा लेते हैं, बना के टूल को यहाँ पे खड़ा करा लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। क्योंकि यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस कम है तो जाहिर सी बात है कि समय की बचत होगी। तो क्या करते हैं कि जो ये 500 है ना, इसी 500 में से कुछ मान लीजिए 200 क्या करते हैं हम लोग माइनस कर लेते हैं, तो यहाँ पे हो गया 300, ठीक है। और जेड में भी 200 माइनस कर लेते हैं, ये भी यहाँ आ गया, यहाँ भी हो गया 300। तो जब 500 को ना करके 500 को हमको डिस्टेंस दूर ना लगा ले जाके हम 300 ही डिस्टेंस करें फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये इसलिए ये जी G30 का प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलिए I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैं एक बार मशीन को आप लोगों इसे समझ में आ गया होगा, कोई ज़्यादा खास है नहीं फ्रेंड्स ये, ठीक है। आ, आप लोगों को समझ में आया होगा I hope कि देखिए ये मशीन जो है, मैं यहाँ पे मशीन भी एक समझा देता हूँ फ्रेंड्स एक बार आप लोगों के लिए। जैसे यहाँ पे क्या है कि ये देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की जो मान लीजिए यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक के जो डिस्टेंस है मान लीजिए पाँच सौ एम एम है फ्रेंड्स, जैसे मैं बताया जेड में भी और एक्स में भी दोनों पाँच पाँच सौ है। अब फ्रेंड्स क्या ज़रूरत है, जब जॉब छोटा है तो हमको 500 दूर टूल को खड़ा करने की क्या आवश्यकता है। डेफिनेटली यहाँ पे समय की लॉस होगा, समय जो है ज़्यादा लगेगा। तो हम क्यों ना जो है फ्रेंड्स टूल के पास ही टूल को टूल के पास ही जो है खड़ा कर लें, तो वहाँ एक नया कोड बना देते हैं G30 का HOME POSITION का, ठीक है। तो वहाँ पे 200 माइनस करके 300 पे हम ला के टूल को डायरेक्ट 300 पे ला के शिफ्ट कर देते हैं। ये चीज़ है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए I hope कि आप लोगों को video अच्छी लगी होगी, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि engineer cnc vmc basics एक ऐसा चैनल है जहां पे बहुत ही ज़्यादा बेसिक से, ठीक है, बेसिक से फ्रेंड्स हर चीज़ समझाई जा रही है। अगर कोई भी डाउट है तो बेहिचक आप लोग पूछ सकते हैं फ्रेंड्स, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, Instagram पे पूछ सकते हैं, whatsapp link आप लोगों को हर जगह मिल ही रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ मिल ही रहा है, आप लोग वहाँ पे जाके पूछिएगा, ठीक है। अगर आप लोग कोई ऐसा शब्द पूछे या फिर ऐसा कोई आ, मतलब प्रोग्राम पूछे, अगर मुझे नहीं आ रहा है, अगर मुझे नहीं आ रहा है, डेफिनेटली मैं आप लोगों को कहीं से ना कहीं से ला के ज़रूर उसका सॉल्यूशन दूंगा। I hope कि ठीक है, I hope कि मेरी बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार एंड बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।